हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। फर्स्ट टाइम विजिट किया चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। FREE Stock Market Classes इस चैनल को भी चाहो तो फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड उसी के साथ साथ कल के दिन इसी चैनल के ऊपर एक पावरफुल वीडियो आया था, अभी तक नहीं देखा है तो जरूर देख लेना। बहुत सारे लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा है, लिंक ऊपर आई बटन पर मिल जाएगा। सो चलिए फिलहाल तो इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो ठीक है दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एज यूजुअल आप सभी लोगों को पता ही है कि संडे के दिन हम लोग सबसे पहले क्या चेक करते हैं कि आने वाला हफ्ता मतलब पाँच दिन बाजार के लिए कैसे रहेंगे। ठीक है, सबसे पहले फॉर्मेलिटीज़ हम लोग क्या कर लेते हैं, क्या पूरे पाँच दिन बाजार चलेगा? तो ऑब्वियसली पूरे पाँच दिन बाजार चलने वाला है। मई मंथ में एक ही छुट्टी थी, उसके बाद कोई भी पब्लिक हॉलीडे नहीं है। सो पूरे पाँचों दिन बाजार यहाँ पे चलने वाला है बिना किसी रुकावट के। Then second हम लोग कौन सी चीज़ देखते हैं? यस, बाजार का माहौल क्या कहलाता है। अभी अठारह हज़ार के ऊपर, अठारह हज़ार तीन सौ के ऊपर है, तो हम लोग ज़रूर इसको अच्छा ही माहौल कहेंगे। अगर हम लोग पाँच दिन का भी डेटा देखेंगे तो क्या नज़र आता है, नेट 136 पॉइंट की तेज़ी हम लोग को देखने को मिली। हाँ, इस पर मल्टीपल टाइम्स बाजार ऊपर भी जाएगा, नीचे भी जाएगा, ठीक है, बट ओवरऑल जो कलेक्टिवली जो परफॉर्मेंस चल रहा है इंडियन मार्केट का, उसको अच्छा ही पॉजिटिव ही माना जाएगा। जैसे मैंने बोला कि अठारह हज़ार के ऊपर है तब तक तो इसको अच्छा ही माना यहाँ पे जा रहा है। Then अगर देखा गया विदेश के बाजार की बात करें तो फ्राइडे के दिन हम लोग यहाँ पे इसको ज़रूर चेक कर सकते हैं कि ज़बरदस्त गिरावट देखने को मिली थी, बट आखिरी क्षण के ऊपर एक अच्छी रिकवरी देखने को मिल गई। इसके कारण हम लोग कह सकते हैं जितनी भी गिरावट थी वो सारी रिकवरी यहाँ पे हो गई, वरना हम कह सकते हैं कि हमारे बाजार में थोड़ा सा प्रेशर ओपनिंग के हिसाब से हम लोग को देखने को मिल सकता था। ये नॉर्मल सी बात है, आपको पता ही है, प्रोबेबिलिटी के हिसाब से दस में से सात आठ बार ऐसी चीज़ें हो जाती है। Then दोस्तों अभी हम लोग बात करेंगे कल के दिन का सबसे मेजर इवेंट कौन सा है। तो मेजर इवेंट की अगर हम लोग बात करें तो आप सभी लोगों को पता है कि कर्नाटका का जो असेंबली इलेक्शन हम लोग को देखने को यहाँ पे मिला था, ठीक है, तो उसका रिजल्ट हम लोग को आते हुए देखने को मिला है। रिजल्ट बच्चे बच्चे को यहाँ पे पता है कि एक पार्टी पूरी तरीके से हम लोगों को यहाँ पे मेजॉरिटी के साथ चुनकर आती हुई देखने को यहाँ पे मिल चुकी है, राइट। एंड वो कौन सी पार्टी है तो आप देख सकते हो कांग्रेस। यस, पहले इसके पहले हम लोग को bjp का वहाँ पे राज देखने को मिलता था, अभी वापस कांग्रेस यहाँ पे आए हैं। कर्नाटका ऐसा स्टेट है जहाँ पे हम कह सकते हैं पिछले अगर चार पाँच इलेक्शन का अगर आप रिजल्ट देखोगे तो हमेशा वहाँ पे ऑल्टरनेट सरकार हम लोग को आते हुए देखने को मिल जाती है। सो, ये जो इलेक्शन हुआ है, राइट, उसका रिएक्शन हम लोग को डेफिनेटली कल के दिन बाजार में कुछ हद तक जरूर देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। इसका अर्थ ये नहीं होता कि मार्केट एकदम रॉकेट या फिर सब कुछ ही कोलैप्स या फिर खत्म हो जाता है करके, बट येस कुछ हद तक रिएक्शन हम लोग को बाजार में ज़रूर देखने को मिल जाता है। एंड खास करके अगर हम लोग बात करें, राइट, तो आप सभी लोगों को पता ही है कि अभी ज़्यादा टाइम बचा भी नहीं, शायद से एक ही साल बचा है कि 2024 का इलेक्शन भी यहाँ पे आ गया। तो उसके पहले हम लोग ज़रूर कह सकते हैं कि जो रूलिंग पार्टी होती है, रूलिंग मतलब जो सेंट्रल गवर्नमेंट में है, कौन है फिलहाल, bjp, राइट। तो हम कह सकते हैं कि उनके ओर से, मतलब यहाँ पे डेफिनेटली इसको यहाँ पे सीरियसली लिया जाता है। ऐसा क्यों? क्योंकि आपको जैसे मैंने कहा कि लोकसभा का इलेक्शन यहाँ पे आएगा एंड इसी चीज़ का फ़ायदा नो डाउट जो अभी कांग्रेस यहाँ पे जीती हुई है वो उसका फ़ायदा यहाँ पे उठाने की कोशिश यहाँ पे ज़रूर करेंगे। एंड बेसिक अगर हम लोग समीकरण की बात करें तो जैसे हमेशा हम लोगों ने देखा है कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट में सरकार होती है वही अगर स्टेट गवर्नमेंट में बन गई तो मार्केट के लिए अच्छा माना जाता है, राइट। ये मतलब बुकिश नॉलेज में बता रहा हूँ। एंड प्लस उसी के साथ साथ सेंट्रल गवर्नमेंट में अगर मेजोरिटी वाली सरकार है एंड वही अगर स्टेट गवर्नमेंट में भी मेजोरिटी के साथ आ जाती है तो इसको सबसे बेस्ट कॉम्बिनेशन माना यहाँ पे जाता है, राइट। सो ये भी फैक्टर हम लोग को पता है यहाँ पे होने चाहिए। तो डेफिनेटली इस चीज़ के चलते कल के दिन बाजार का क्या रिएक्शन रहेगा ये देखना एक बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्टर यहाँ पे ज़रूर रहने वाला है। देन दोस्तों अगर हम लोग बात करें इलेक्शन का रिजल्ट का जो रिएक्शन के बाद अगर हम लोग बात करें तो नो डाउट कंपनी के कॉर्पोरेट अर्निंग्स जो यहाँ पे रहेंगे वो अभी भी हम लोग को देखने को मिलने वाले हैं। एंड अभी आपको पता ही है कि हर एक कंपनी को प्रैक्टिकली कवर करना मुश्किल है। 500 से भी ज़्यादा कंपनीज के नंबर हम लोग को इस हफ्ते में देखने को यहाँ पे मिलने वाले हैं। अगर कुछ पॉपुलर नाम्स की अगर मैं बात करूँ तो जैसे कि आप देख सकते हैं आईटीसी के नंबर्स रहेंगे। आईटीसी के लिए बहुत ही क्रूशल रहेगा क्योंकि लगातार तेज़ी में अच्छा खासा परफॉर्मेंस दे रहा है। रिजल्ट अगर अच्छे आ गए तो अच्छी बात है, वरना आपको पता ही है कि मार्केट में एक एक्सक्यूज़ चाहिए होता है, ठीक है। Then State Bank of India, Airtel की बात करें, देन इंडियन ऑयल की बात करें, राइट, जिंदाल स्टील की बात करें, पावर ग्रिड की बात करें, ऐसे बहुत सारे हम लोग को इंडेक्स वाली कंपनी के भी नंबर देखने को यहाँ पे मिलने वाले। अदर देन इंडेक्स की बात करें तो टाटा एलेक्सी, जुबिलेंट फूड वर्क्स की बात करें, पीवीआर की बात करें तो ऐसे बहुत सारे कंपनी के नंबर हम लोग को इस हफ्ते भी देखने को मिलने वाले हैं। देन दोस्तों अगर हम लोग बात करेंगे तो डब्ल्यू पी आई इन्फ्लेशन का डेटा, यस ये भी एक डेटा सामने आएगा। नो डाउट हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट होता है वो CPI का ही होता है। डब्ल्यू पी आई में अगर कोई एक्सट्रीमली ऊपर नीचे अगर कुछ चीज़ें हो जाती है तो फिर हम कह सकते हैं कि बाजार में कुछ हद तक रिएक्शन देखने को मिल जाता है, वरना ठीक है डेटा आते जाते रहता है, राइट। एंड अगर हम लोग इसके रिलीज डेट की बात करें तो 15 मई को ही हम लोग को ये डेटा, मतलब कल के दिन ये सारा डेटा देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। देन अगर हम लोग यहाँ पे आगे बढ़े तो थोड़ा सा IPO के बाजार के ऊपर भी हर किसी का यहाँ पे फोकस रह रहा है, ठीक है। बाजार ज़्यादा गिर भी नहीं रहा है, भाग भी नहीं रहा है, तो IPO लाने के लिए हम कह सकते हैं कि थोड़ा अच्छा खासा माहौल देखने को यहाँ पे मिल रहा है। एंड जो एक IPO हम लोग को देखने को मिलेगा उसकी जो लिस्टिंग भी है वो नाइनटीन्थ मई को हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है, ठीक है। निक्सस की हम लोग यहाँ पे बात कर रहे हैं, सो इसके ऊपर भी आप चाहो तो थोड़ा बहुत फोकस यहाँ पे बना के रख सकते हो। देन अगर हम लोग यहाँ पे नेक्स्ट पॉइंट की बात करें तो यस, जापान के जीडीपी का डेटा भी सामने आने वाला है, राइट। तो इसके ऊपर भी बाजार का फोकस रहेगा। ये अगेन कह रहा हूँ, ये डेटा ना आते जाते रहते हैं, इनमें अगर कुछ सरप्राइजिंग फैक्टर होगा ना तो फिर बाजार क्या करता है, रिएक्शन दिखाता है, एक्सट्रीम अप या फिर एक्सट्रीम डाउन यहाँ पे हो जाता है। जैसे कि बीच में जापान की जो सेंट्रल बैंक थी उन्होंने सडनली ऐसा डिसीजन ले लिया कि जिसके चलते पूरी दुनिया चौंक गई। जैसे कि ये चीज़ें होती नहीं है फ्रिक्वेंटली, बट फिर भी मार्केट क्या करता है कि देख लेता है कि नॉर्मल ही है ना तो ठीक है, आगे बढ़ लेते हैं। तो ऐसी चीज़ें हम लोग को देखने को मिल जाएगी। देन अमेरिकन बाजार से कुछ ना कुछ तो डेटा आते ही रहता है। सो इस हफ्ते की खासियत बात करें, मतलब जॉबलेस क्लेम का डेटा तो आते ही रहेगा, बट जो रिटेल का डेटा रहता है, रिटेल सेल्स कितने हुए उसका डेटा सामने आएगा, राइट। तो ये भी हम लोग को चीज़ें पता चलती है कि लोगों के मतलब जॉब कट्स यहाँ पे हो रहे, बहुत सारे लोग जॉबलेस हो रहे हैं अमेरिका में, बट क्या लोगों की जो बाकी लोग हैं क्या वो अपनी खरीदारी में कोई कटौती कर रहे हैं या फिर वो स्विंग के साथ ज़बरदस्त खरीदारी करते ही जा रहे हैं। तो ये रिटेल वाला जो आंकड़ा रहता है ना, इसके चलते भी अमेरिकन बाजार में आप देख सकते हैं इस हफ्ते में एक्सट्रीम तेज़ी या फिर गिरावट आपको देखने को मिल सकती है, राइट। मतलब डेटा जैसा आता है उस हिसाब से मैं बात यहाँ पे कर रहा हूँ। तो ये एक इंपॉर्टेंट ट्रिगर पॉइंट रहेगा इस हफ्ते का अमेरिकन बाजार के द्वारा, तो इसके ऊपर भी आप लोगों का फोकस यहाँ पे होना चाहिए। जब भी डेटा आ जाएगा मैं आपको अपडेट यहाँ पे करवा दूंगा। देन अगर देखा गया दोस्तों तो इंडियन मार्केट में एक जो ज़बरदस्त चीज़ देखने को यहाँ पे मिल रही है, कौन सी चीज़? ऑब्वियसली एफ I S की हम लोग को वापसी देखने को मिल रही है। लगातार एफ I S हम लोग को सिर्फ बाइंग करते हुए देखने को मिल रही है, जो कि एक सबसे इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है, राइट। मतलब जो हम लोग बोल रहे हैं ना अठारह हज़ार के ऊपर अठारह सौ, दो सौ, तीन सौ चल ही रहे हैं, तो एफ I S की जो ये ज़बरदस्त खरीदारी देखने को मिल रही है उसका बहुत बड़ा श्रेय इसमें हम लोग को देखने को मिल जाता है। नो डाउट वैसे भी उन्होंने इतनी सारी बिकवाली कर ली साइमल्टेनियसली, आपको पता ही है डी I S हमारे चट्टान की तरह यहाँ पे खड़े हैं और डी I S को मजबूत किसने किया? रिटेल इन्वेस्टर ने ही तो किया है, राइट। तो इसका भी फ़ायदा हम लोग को देखने को मिल रहा है। तो देखा गया वैसे तो कि अगर मार्केट ऐसा ही रहा तो एफ I S मतलब अगर कंटिन्यू रहे, ठीक है, तो इंडियन मार्केट के लिए बहुत अच्छा रहेगा, राइट। इसके लिए मार्केट का मतलब स्वभाव शांत रहना बहुत इंपॉर्टेंट है, समुद्र शांत रहना इंपॉर्टेंट है, कोई बहाना नहीं मिलना चाहिए बाजार को, राइट। बाकी छोटे मोटे डेटा आते रहते हैं उसके चलते कोई एफ I S exit नहीं करते हैं, बट कोई अगर आउट ऑफ सिलेबस अगर कोई चीज़ आ जाती है देन डेफिनेटली वो अपना डायरेक्शन बदल सकते हैं, ठीक है। बट फिलहाल हम कह सकते हैं कि एफ I S की जो ये शानदार वापसी देखने को यहाँ पे मिल रही है, इसके चलते इंडियन मार्केट को एक बहुत ही अच्छा सपोर्ट मिलते हुए देखने को मिल रहा है। जो बुल वाले जो होते हैं, बुल एंड वर्सेस बियर चलता रहता है, तो बुल का कॉन्फिडेंस एफ I S के वापस आने से बहुत ही अच्छी तरीके से हम लोग को बढ़ते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। एंड इसमें सबसे बढ़िया बात कौन सी है कि बीच में भी मार्केट हम लोग को थोड़ा सा नेगेटिव देखने को मिला था, बट उसमें भी एफ I S की अगर हम लोग बात करें तो नेट बाइंग ही हम लोगों को देखने को यहाँ पे मिली थी। ये सबसे बड़ा एक कॉन्फिडेंस देने वाली बात है कि उस वक्त लगा था कि इतना मार्केट गिरा है, 200 पॉइंट गिरा है, तो अभी शायद से एफ I S ने कुछ तो बेचा होगा, बट नहीं, एफ I S की ओर से लगातार सपोर्ट देखने को मिल रहा है। ये एक बहुत ही थम्सअप देने वाली बात ज़रूर देखने को यहाँ पे मिल रही है। देन अगर हम लोग बात करेंगे क्रूड ऑयल, क्रूड ऑयल वापस ज़बरदस्त नीचे आते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है, राइट। जैसे अमेरिका में डेटा आ जाता है, लोगों की नौकरी आ जा रही है, तो रिसेशन का खतरा आ जाता है, तो इसके चलते क्रूड ऑयल गिर जाता है। तो आप देख सकते हो ब्रेंट 75 के नीचे, डब्ल्यू टी I 70 के आसपास देखने को मिल रहा है। तो इंडियन मार्केट के लिए तो ये अच्छी बात है, जितना ब्रेंट सस्ता हो जाए, हम तो इंपोर्टर है, आप सभी लोगों को पता ही है। तो इस चीज़ के चलते एक इंडियन इकोनॉमी के लिए ये भी एक पॉजिटिव पॉइंट ज़रूर देखने को मिल रहा है। गोल्ड की बात करें, गोल्ड तो कमाल की चीज़ है, हमेशा मैंने आप लोगों को यहाँ पे बताई है कि गोल्ड भी एक ऐसी चीज़, कौन सा वाला फॉर्मूला, यस, अच्छा इक्विटी में किया हुआ निवेश एंड गोल्ड में किया हुआ निवेश, आपको लॉन्ग टर्म में आपको बस होल्ड करना है, आपका पैसा बन जाएगा। ये बार बार मैं रिपीट करता रहता हूँ क्योंकि आपके दिमाग में ये चीज़ें छप जानी चाहिए। अब अभी अगर आप गोल्ड में निवेश करके उसको लॉस में बेचते हो, मतलब अभी मैं क्या ही बोलूँ, मतलब थोड़ा मुझे गुस्सा आ जाता है लिटरली। गोल्ड को कौन लॉस में बेचता है, राइट, इसीलिए तो उसको गोल्ड बोला जाता है, पूरे इंटरनेशनल लेवल पे एक्सेप्ट करने वाला वो असेट है, ठीक है। देन अगर बात करेंगे डॉलर, तो डॉलर तो देखा गया अभी भी मतलब इंडियन रुपी तो वीक ही है, ठीक है, राइट। तो अभी कितना नज़र आ रहा है वापस 83 के और हम लोग को वापस हमारा इंडियन रुपी जाते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। कोशिश तो चल रही है इसको अच्छे तरीके से परफॉर्मेंस देने की, बट फिर भी हम कह सकते हैं अभी फिलहाल के सिचुएशन में डॉलर ही हम लोग को ज़बरदस्त मजबूत देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें कवर हो चुकी है, फॉर्मेलिटी बची है सिर्फ ऑप्शन चेन की। सो ऑप्शन चेन की बात करें, एफ I S की ओर से बहुत अच्छा सपोर्ट देखने को मिल रहा है, तो हर एक लेवल हम कह सकते हैं अच्छा रेसिस्टेंस है। अठारह हज़ार का लेवल तो रहेगा ही रहेगा बाय डिफॉल्ट, और हर एक जो हंड्रेड मतलब होल नंबर होता है, हंड्रेड किधर गया, हंड्रेड, टू हंड्रेड, थ्री हंड्रेड, वहाँ पे भी अच्छे खासे लेवल्स बनते हुए देखने को मिल जाते हैं। ये लेवल कोई परमानेंट नहीं होते कि कभी टूटेंगे ही नहीं करके, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है, आराम से टूट जाते हैं जैसे जैसी खबरें आती है वैसी। एंड रेसिस्टेंस की बात करें, नो डाउट अठारह पाँच सौ एक अच्छा खासा रेसिस्टेंस बनने का काम यहाँ पे ज़रूर करेगा, राइट। तो इसी दायरे के बीच में हम लोग को बाजार रिएक्ट करते हुए देखने को मिल जाएगा। एंड खास करके जैसे मैंने कहा कि कर्नाटका का जो इलेक्शन हम लोग को देखने को मिला है, इसके चलते कल के दिन क्या बाजार का रिएक्शन रहता है ये देखना एक इंटरेस्टिंग फैक्टर यहाँ पे ज़रूर होगा। बट इसका अर्थ ये नहीं कि दुनिया खत्म हो जाती है करके कि अ, ए, मतलब रिजल्ट ऐसा आ गया कि वैसा आ गया करके, राइट। ये कोई दी एंड नहीं होता, ये चीज़ें चलती रहती है, राइट। मतलब अगर मैं सेंट्रल गवर्नमेंट की भी बात करूँ, ठीक है, सेंट्रल गवर्नमेंट मतलब जो लोकसभा का भी इलेक्शन आता है उसमें भी चीज़ें बदलती रहती है, ऐसा नहीं है। मतलब एक ज़माने में कांग्रेस था, ठीक है, देन अगेन कांग्रेस आ गया करके अपर सर्किट लगा बाजार में, देन जो कांग्रेस से रिलेटेड अच्छी बातें हो रही थी उसी कांग्रेस को बाद में बदल कर bjp की एंट्री हो गई, राइट। तो हम लोगों ने सारी चीज़ें देखी है, ऐसा कोई परमानेंट नहीं रहता, ये शफलिंग होती रहती है, राइट। तो ये भी चीज़ हम लोग को पता है यहाँ पे होनी चाहिए। मेजर चीज़ क्या होती है पता है आपको, बाजार का माहौल समझ में आना चाहिए, राइट। ये कोई फिक्स रूल नहीं होता है कि कोई पार्टी बदल गई मतलब वो ख़राब है करके, वो माहौल समझ में आना चाहिए। ये जो मैंने आपको एग्जाम्पल बताया ना कि 2008-9 में की भी अगर हम लोग बात करें, कांग्रेस ही आई थी ना, बट उसी कांग्रेस को 2014 के इलेक्शन की मैं बात करूँ तो चेंज करके bjp को लाया गया, राइट। तो मार्केट तो कोई गिरा नहीं। तो ये चीज़ होती है दोस्तों, सिचुएशन कैसी होती है ना, मार्केट समझता है कि कौन फायदेमंद है, उस हिसाब से हम लोग को ये सारी चीज़ें चलती हुई देखने को यहाँ पे मिल जाती है। ऐसा कोई मैं ये इतना एक्सप्लेनेशन क्यों दे रहा हूँ कि बहुत सारे लोग पूछते हैं कमेंट सेक्शन में, सर कौन सी पार्टी आनी चाहिए जिसके चलते फ़ायदा होगा। ऐसा नहीं है, मार्केट सम देखता है उस चीज़ में कि कौन सी पार्टी के आने के चलते उनको फ़ायदा होगा, उस हिसाब से हम लोग को रुख देखने को मिल जाता है, राइट। ऐसा नहीं होता है कि कांग्रेस आ गई तो ही मार्केट अच्छा करेगा या फिर bjp आ गई तो ही अच्छा करेगा, नहीं, उस टाइप की सिचुएशन को देखकर मार्केट रिएक्ट करता है, ठीक है। सो आशा करता हूँ जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे सारे मैंने यहाँ पे कवर कर लिए हैं। तो वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो चाहो तो लाइक एंड शेयर कर सकते हैं। डीमैट अकाउंट अभी तक ओपन नहीं किया तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में 25 वीडियो की लिस्ट आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया है, प्रॉपरली कमेंट्स में मेंशन कर दें तो हफ्ते भर के अंदर अंदर सारे लेक्चर्स मेरे साइड से फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दी जाएंगे ताकि आप शेयर बाजार को आसान भाषा से सीख सको। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।